हमारे पास data पहले से ही किसी workbook में उपलब्ध हो और हम उसको वहां से copy करके इस नए sheet में paste करना चाहते हैं तो हम जानते है copy paste को option हम कर सकते हैं आईए हम देखते हैं यहां से हमने copy किया right click करके और यहां लगग करके हम फिर से right click button से paste करते हैं पर देखे ये क्या हो गिया है, marks तो paste हो गए हैं, पर उसात में वहां का color भी paste हुआ है, वहां के formula भी paste हो गए, वहां के conditional formatting भी यहां paste हो गई, यानि कि हमारा जो set pattern था वो पुरी तरह से disturbed हो गया, इसलिए हमें इस तरह की pasting नहीं करनी है, जहां पर हमारे conditional formatting और हमारा data validation disturb हो ज आईए हम पुरानी सिति में पहुंचते हैं, ctrl z से undo करके, अब हम एक बार और paste करेंगे, यहां से लिए हमने copy और यहां करके हम right nose button से paste option नहीं चुनके, हम चुनेंगे paste special का option, और यहां जाकर हम select करेंगे कि हमें क्या paste करना है, हमें formula paste नहीं करने हैं, हमें चाहिए values, हम values को click करेंगे, और केवल values paste होंगे, यहां पर formats या data validation या formula कुछ भी paste नहीं होंगे, यह values पर click करके ok करेंगे, देखिए वहां के values यहां आगे हैं, पर यहां की जो formatting थी वो change नहीं हुई है, हम एक बार फिर से undo कर रहे हैं, और एक बार और paste करेंगे, यह copy, यहां हमें paste करन है, right nose button से तो हमने पहले किया था, एक दूसरा तरीका है इसको paste करने का, सिधे paste button पर click करेंगे हम, undo, paste button के यह नीचे triangle से, यहां करके हमें paste special चुनने की ज़रूत नहीं है, क्योंकि सिधे हमारे पास option से formulae और values, इस values को click करेंगे हम, यह values यहां पर paste हो गए हैं, और हमारे set pattern क और disturb किये बिना, तो अगर किसी पुराने sheet से हमें data लेने हैं, तो हमें इस तरह से लेना है, copy वहां से करेंगे, यहां पर paste करते समय, paste special का option और जिसमें केवल values, इस से हमारा sheet का जो setting है वो disturb नहीं होता है,